इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते ह हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी gastroesophagal reflux disease यानि की GERD एक पुरानी यानि की दीर कालेक स्थिती है जिसमें पेट में acid का अधिक उत्पादन होता है trabifast excel capsule एसार आपके पेट में बनने वाले acid की मातरा को कम करता है और नाराजगी और acid reflux से जुड़े दर्द से राहत देता है आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसा कि इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारत किया गया है जीवन शैली में कुछ सरल परिवर्तन GERD के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते है इस बारे में सोचे की कौन से खाद्य पदार्थ नाराजगी पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें छोटे अधिक बार भोजन करें यदि आप अधिक वजन वाले हैं तो वजन कम करने का प्रयास करें और आराम करने के तरीके खोजने का प्रयास करें सोने के 3-4 घंटे के अंदर कुछ न खाएं इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुछलें या तोड़ें नहीं रेबिफास्ट एकसिल कैपसूल सीनियर को खाली पेट लेना है रेबिफास्ट एकसिल कैपसूल सीनियर दो दवाओं का एक मिश्रन है लेवुसलपिराइड और रॉबिप्रागोल लेवुसलपिराइड एक प्रोकेनेटिक है जो एसेटाइल को लाइन, यानि की एक रासायनिक संदेशवाहक की रिहाई को बढ़ा कर काम करता है यह पेट और आतों की गती को बढ़ाता है और भाटा को रोकता है, यानि की एसेड भूजन नली तक जाता है रेवेप्रागोल एक प्रोटॉन पंप अवरोधक, यानि की पीपी आई है यह पेट में एसेड की मात्रा को कम करके काम करता है जो एसेड से संबंधित अपच और अलसर से राहत दिलाने में मदद करता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल को टन अन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें, धन्यवाद